Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the today's top news discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल्स बनेंगे उन सभी न्यूज़ आर्टिकल्स को हम लोग यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि जैसे कि आज संडे है, संडे में हम लोग कोई भी नया करंट अफेयर का डिस्कशन नहीं करते हैं। तो संडे में हम लोग यहाँ पे करते हैं रिवीजन। रिवीजन भी हमारा कौन सा होता है, वो होता है वीकली कंपाइलेशन, मतलब कि पिछले सप्ताह मंडे से लेकर सैटरडे के बीच में जितने भी आर्टिकल्स चर्चा में आए हैं, जितने भी Currentaffairs चर्चा में थे, उन सभी का एक डिटेल से डिस्कशन हम लोग आज के इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे जो लाइक का बटन उसको दबा देना, जो हमारा टारगेट है टू के प्लस लाइक का, उसको जल्द से जल्द अचीव करवाना है। Then ये आर्टिकल हमने एक डिस्कस किया था, इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। Indian Express ने इस आर्टिकल को कवर किया था। बात की गई थी लखनऊ के बारे में। आपको पता होगा आर्टिकल्स पब्लिश इस बेसिस पर हुए थे कि क्या हो सकता है कि लखनऊ का नाम बदला जा सकता है, लखनऊ का नाम बदलकर लक्ष्मणपुर करा जा सकता है, क्योंकि लखनऊ का नाम जो है लक्ष्मण जी के ऊपर रखा गया है। कुछ इस प्रकार से यहाँ पर लखनऊ को लेकर भी एक कंट्रोवर्सी रिसेंट डेज में देखने को मिली थी। तो लखनऊ के नाम को लेकर बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए थे, जैसा कि मैंने आप लोगों के साथ में ये चीज़ें शेयर करी हैं। इनफैक्ट आप देख पाओगे इन चीज़ों की शुरुआत कैसे होती है। जो यूपी के सीएम है योगी आदित्यनाथ, ये यहाँ पर हमारे पीएम मोदी का लखनऊ में स्वागत करते हैं। अब स्वागत करते करते इनका एक स्टेटमेंट आ जाता है ट्विटर के ऊपर। इन्होंने बोला कि यहाँ पर शेषावतार भगवान श्री लक्ष्मण जी की पावन नगरी लखनऊ में आपका हार्दिक स्वागत है। तो बेसिकली जैसे इन्होंने यहाँ पर बोला लक्ष्मण जी की पावन नगरी, उसी के बाद से मीडिया ने इस पूरे के पूरे स्टेटमेंट को उठाया और लगातार आर्टिकल्स पब्लिश कर दिए कि यहाँ पर कहने का मतलब क्या है कि पॉसिबिलिटी ये हो सकता है कि लखनऊ का नाम चेंज हो जाए। और फिर जब Indian Express ने इसको लेकर एक एक्सप्लेन सेक्शन पर आर्टिकल पब्लिश किया, उसके बाद से बहुत ज़्यादा चर्चा होने लगी। यहाँ पर आप देख पाओगे Indian Express ने डिटेल से बताया है कि यहाँ पे लखनऊ का लक्ष्मण जी के साथ में क्या कनेक्शन है, उसको हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे पूरा आर्टिकल वैसे तो मैंने लगा दिया है, चाहो तो आप लोग रीड कर लेना, लेकिन सारी बातें जो इंपॉर्टेंट बातें वो मैं आपके साथ में डिस्कस करता चलूँगा। यहाँ पर मेंशन ये किया जा रहा है कि लखनऊ का कनेक्शन वाकई में लक्ष्मण जी के साथ में है। इसको लेकर एक बुक भी आपको देखने को मिल जाएगी, टंडन साहब की ये बुक है, जिसमें यहाँ पर इसका नाम है अनकहा लखनऊ। और लालजी टंडन ने इसमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दी है। इनफैक्ट यहाँ पर इन्होंने बताया कि बेसिकली यहाँ पर लक्ष्मण टीला हुआ करता था। लक्ष्मण टीला हमेशा लक्ष्मण टीला रहा है। अब लक्ष्मण टीला का नाम जो है वो पूरी तरह से मिटा दिया गया। वहाँ पर टीले वाली मस्जिद के नाम पर यहाँ पर एक तरीके से वो एरिया जाना जाता है, वो स्थान जाना जाता है। तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि वो लक्ष्मण टीला हुआ करता था, जिसको यहाँ पर टीले वाली मस्जिद के साथ में रिप्लेस कर दिया गया है। क्लियर हुआ। और जो ये मॉस्क वो यहाँ पर वो औरंगज़ेब इसका कंस्ट्रक्शन करवाता है। ये सारी बातें इस किताब के अंदर लिखी हुई हैं। फिर उसके बाद में क्या होता है, कुछ हिस्टोरियंस है उनके पॉइंट ऑफ व्यू बताए गए। हिस्टोरियंस के अंदर एक और किताब के बारे में चर्चा की गई है और उस किताब का नाम है पुराना लखनऊ। अब पुराना लखनऊ जो किताब लिखी गई है वो अब्दुल हलीम शरर के थ्रू लिखी गई है, जैसा आप लोग यहाँ पर देख पाओगे इस Indian Express ने आर्टिकल के अंदर इनके बारे में मेंशन किया है। तो हालांकि इनकी जो ये पुराना लखनऊ नाम की किताब है तो इस किताब के अंदर भी इन्होंने ये बताया कि देखो कि जो लखनऊ शहर है वो किसने एस्टेब्लिश किया इसके बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन हाँ पता ये चलता है कि हाँ राम जी जब वनवास से लौटे तो उन्होंने ये जो लखनऊ है ये अपने भाई लक्ष्मण को दे दिया था गिफ्ट में। तो ये चीज़ भी यहाँ पर इस किताब के अंदर लिखी हुई है। तो ये खुद यहाँ पे Indian Express ने ये सारी बातें बताई। I hope आप लोग को यहाँ पर एक क्लियर हो चुका है। तो एक छोटा सा आर्टिकल था, तो इसी को लेकर मैंने आपके साथ में कुछ पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करे थे। क्लियर हो गया, आगे चलते हैं। फिर हमने एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल डिस्कस किया था अर्बन हीट आइलैंड के बारे में। डिस्कस करते हैं अगेन, सारे सोर्सेस आपको दिखते रहेंगे कि कहाँ कहाँ से आर्टिकल्स को लिया गया है। Indian Express के एक्सप्लेन सेक्शन से लिया गया है, साथ ही साथ में आप लोग अपने सिलेबस से भी लिंक कर पाओगे, सिलेबस का टॉपिक भी इसी के बीच में डाल दिया गया है। तो news यहाँ पर यह है कि इंडिया में काफ़ी सारी जगह पर हमने देखा कि जो अर्बन एरियाज़ हैं, खासकर जो शहर वाले एरिया हैं, वहाँ पर गर्मी काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है, वहाँ पे हीट वेव काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज़ हो चुका है। उसी को हम लोग अर्बन हीट आइलैंड के नाम से जानते हैं। नाउ ये जो अर्बन हीट आइलैंड है इसको हम लोग डिफाइन कर सकते हैं अलग-अलग तरीके से। देखो यहाँ पर मेजर फोकस है कि हीट वेव्स बढ़ गई हैं, गर्मी बढ़ गई है, और ये खासकर शहर वाले एरिया में क्यों हो रहा है, क्योंकि शहर वाले एरिया में एक हाई कंस्ट्रक्शन आपको देखने को मिलेगा, बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स आपको देखने को मिल जाती हैं, बड़े-बड़े घर देखने को मिल जाते हैं। अब वो बिल्डिंग्स और घर हैं वो सब कंक्रीट से बने हुए हैं। अब क्या होता है कि शहर वाले एरिया में जब गर्मी पड़ती है तो इसी कंक्रीट के अंदर वो गर्मी ट्रैप हो जाती है, इस वाले एरिया से वो गर्मी बाहर निकल ही नहीं पाती है। अब इसी वजह से यहाँ पर शहर के अंदर थोड़ी सी ज़्यादा गर्मी पड़ती है, इसी वजह से इसको हम लोग अर्बन हीट आइलैंड बोलते हैं। जबकि आप लोग इसको कंपेयर करोगे रूरल एरिया से, यानी कि विलेज वाले गांव वाले एरिया से, तो वहाँ पर थोड़ा एरिया खुला आपको देखने को मिलेगा, एनवायरनमेंट काफ़ी खुला देखने को मिलेगा, तो वहाँ पर हीट जो है वो ट्रैप नहीं हो पाती, हीट आराम से पास हो जाती है। तो यहाँ पर एक पिक्चर है, इस पिक्चर के अंदर काफ़ी ब्लरनेस है, मैं जानता हूँ, बट समझने के लिए काफ़ी है क्योंकि ये बेस्ट तरीके से समझा सकता है। अब शहर के अंदर आपको बिल्डिंग देखने को मिल जाएगा, सन देखने को मिल जाएगी, उसके बाद यहाँ पर ट्री है, पेड़ है, उसके बाद यहाँ पर आपको कार देखने को मिल जाएगा। अब बोला यह जा रहा है कि जब आप लोग यहाँ पर इस बिल्डिंग को देखते हो तो क्या हो रहा है, मान लो सनलाइट पड़ रही है, सनलाइट पड़ रही है तो इस कंक्रीट की बिल्डिंग पर, ये जो डार्क कलर का कंक्रीट होता है आपको पता है, तो इस डार्क कलर के कंक्रीट के ऊपर क्या हो रहा है, सनलाइट सारी एब्जॉर्ब हो जा रही है, है ना, सारी एब्जॉर्ब कर ले रहा है, गर्मी को एब्जॉर्ब कर ले रहा है, यहाँ से गर्मी पास ही नहीं हो पा रही है। फिर उसके बाद में ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से और हीट निकल रही है, पोल्यूशन निकल रहा है। फिर घर में एसी लगा रखे हैं, उसका जो बाहर का आउटर बॉक्स होता है वो यहाँ पे काफ़ी सारी गर्मी छोड़ता हुआ नजर आ रहा है। फिर इंसान के थ्रू काफ़ी सारी एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ है, यानी कि ह्यूमन एक्टिविटीज़, जिसकी वजह से यहाँ पर लगातार हीट बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो ये यहाँ पर आपको शहर के अंदर जब देखने को मिलता है तो इसी को हम लोग अर्बन हीट आइलैंड के नाम से जानते हैं।
अब शहर का एरिया गांव के एरिया से थोड़ा ज़्यादा गर्म क्यों है, उसके पीछे के कई सारे कारण हैं। क्योंकि गांव के एरिया में आप देख पाओगे ग्रीन वेजिटेशन ज़्यादा है, प्लांट्स, ट्रीज, फॉरेस्ट ये काफ़ी अच्छी तरीके से आपको डेवलप्ड देखने को मिलेंगे। वहाँ पर इतने आसानी से जो गर्मी है वो एक तरीके से ट्रैप नहीं हो पाती, वहाँ पर आप कह सकते हो एब्जॉर्ब नहीं हो पाती, वहाँ से आराम से पास हो जाती है। लेकिन शहर वाले एरिया के अंदर आपको इन चीज़ों की कमी देखने को मिलेगी, प्लांट्स, ट्रीज, फॉरेस्ट, इन सब चीज़ों की एक भारी भरकम कमी देखने को मिल जाती है। क्लियर हो गया, इतना समझ में आया। देन उसके बाद यहाँ पर कुछ और इन्फॉर्मेशन दी गई है। जब हम लोग बात करते हैं कुछ डिटेल्स के बारे में तो एक इंपॉर्टेंट बात आप ये देखोगे, हमेशा आप लोग ने देखा होगा, मान लो एक ब्लैक कलर है और एक वाइट कलर है। अब जब यहाँ पे हीट को आप छोड़ोगे, मान लो यहाँ पे सनलाइट पड़ रही है और इस व्यक्ति ने ब्लैक कलर की टी शर्ट पहन रखी है, इसने वाइट कलर की, किसको ज़्यादा गर्मी लगेगी? तो ज़्यादा गर्मी इस ब्लैक वाले को लगेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इसने ब्लैक कलर का डार्क कलर का यहाँ पे टी शर्ट पहन रखा है, जिसकी वजह से सारी गर्मी यहाँ पर इसके कलर में एब्जॉर्ब हो जा रही है। ठीक है, गर्मी को सोख ले रहा है, गर्मी यहाँ से बाहर निकल ही नहीं पा रही है और फिर इसके अंदर और ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होगी, जिसकी वजह से यहाँ पर इसको ज़्यादा गर्मी लगेगी। लेकिन लाइट कलर पर क्या होता है, जो ये हीट है वो रिफ्लेक्ट हो जाती है, यहाँ पे आएगी और वापस टकरा कर निकल जाएगी, यहाँ से पास हो जाएगी आराम से। तो बेसिकली आप लोग देख पाओगे इसी वजह से भी यहाँ पर शहर वाले एरियाज़ के अंदर ज़्यादा गर्मी पड़ती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो ज़्यादातर मटेरियल्स है, बिल्डिंग्स है, वो कॉन्क्रीट की आपको देखने को मिल जाती हैं, डार्क कलर मटेरियल्स आपको ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं। क्लियर हो गया, ये हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। बाकी और भी काफ़ी सारे कारण हैं। एयर कंडीशनर, यहाँ पर एसी आपको देखने को मिल जाएगा, है ना। एसी का जो आउटर बॉक्स होता है उसकी वजह से भी काफ़ी सारी हीट प्रोड्यूस होती है। प्लस अर्बन आर्किटेक्चर, यानी कि जो शहर वाले एरिया के अंदर बहुत सारा आप आर्किटेक्चर देख पाओगे लगातार डेवलप हो रहा है। और उसके बाद यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स हैं, पतले पतले यहाँ पर गलियाँ हैं, उसकी वजह से जो हवा है वो पास ही नहीं हो पाती है। ठीक है, तो इस ये भी एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है। उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ और है कि जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा हो चुका है और गाड़ी मोटर की वजह से भी पोल्यूशन ज़्यादा हो रहा है। प्लस पेड़ पौधों की काफ़ी हद तक कमी है, इसकी वजह से शहर वाले एरिया में काफ़ी गर्मी रहती है। अब इस गर्मी को कैसे हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, तो बहुत सिंपल सा तरीका है। सबसे पहली बात, आपको ग्रीन एरिया को बढ़ाना पड़ेगा, प्लांटेशन करना होगा, पेड़ पौधों को लगाना पड़ेगा। उसके बाद में यहाँ पर कुछ और मेथड्स हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि अपने छतों को वाइट कलर का पेंट करा जा सकता है, या फिर घरों के अंदर एक प्रॉपर नेचुरल वेंटिलेशन बनाया जा सकता है। प्रॉपर वेंटिलेशन यहाँ पर एक जगह जहाँ से हवा पास हो पाएगी आराम से। उसके बाद में छतों पर इस प्रकार से वाइट कलर का पेंट हो जाएगा तो इस पर जो हीट है, हीट अगर आएगी तो एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगी, क्योंकि अभी यहाँ पे डार्क कलर का, ब्लैक कलर का छत होगा तो हीट सारी एब्जॉर्ब हो जाएगी और फिर उसके बाद घर के अंदर जो गर्मी वो थोड़ी सी ज़्यादा प्रोड्यूस होती हुई नजर आएगी। तो इससे अच्छा व्हाइट कलर का पेंट कर लो जिससे कि हीट आएगी और रिफ्लेक्ट हो जाएगी, तो ये काम भी हम लोग कर सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर स्टोन की टाइल्स वगैरह यहाँ पर लगाई जाती हैं, तो ये सारा काम अपनाया जाता है इस चीज़ को लेकर।
क्लियर हो गया। तो हमने देखा अभी दिल्ली के काफ़ी सारे हिस्सों में ये गर्मी लगातार बढ़ रही है। अब ये गर्मी लगातार बढ़ रही है, इन्फॉर्मेशन हमें कैसे मिली? तो ये इन्फॉर्मेशन नासा ने खुद दी है। नासा यानी कि यूएस की स्पेस एजेंसी है। नासा का खुद का यहाँ पर आप कह सकते हो जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, हालांकि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को नासा के साथ में बहुत सारी कंट्रीज़ ने मिलकर बनाया है, ये आप लोग आईएसएस देख पाओगे। इसी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में एक और सामान लगा रखा है, वो है इको स्ट्रेस के नाम से। ये इको स्ट्रेस यहाँ पे पृथ्वी के ऊपर लगा हुआ है। अब ये यहाँ पर देख के बताया कि बताता है कि कौन कौन से एरिया में गर्मी है। तो इसी इको स्ट्रेस की वजह से एक पिक्चर हम लोगों को मिली है, वो भी नासा ने रिलीज़ करी है। वो पिक्चर मैं लेकर आया था, पता नहीं एक सेकेंड देखता हूँ कहाँ गया, एक सेकेंड रुक जाओ। हाँ, ये पिक्चर आपको देखने को मिलेगा। इस पिक्चर ने यहाँ पर दिखाया भिवानी, रोहतक, गोहाना, जींद, पानीपत। तो ये कुछ एरियाज है जहाँ पर रेड कलर के पैचेस को दिखाया गया कि मतलब यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, ठीक है। ये इमेज इको स्ट्रेस से ली गई है, ये खुद Indian Express के एक्सप्लेन सेक्शन पर समझाया गया। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। फिर हमारे कुछ पुराने आर्टिकल्स भी रह गए थे, आपको याद होगा पिछले संडे में प्रॉपर रिवीजन नहीं हो पाया था, है ना, वीडियो वो एकदम से हट गया था बैटरी डाउन होने की वजह से, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे कवर करवा देता हूँ, उसका रिवीजन भी हो जाएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था नाटो के मेंबरशिप को लेकर। देखो फिनलैंड और स्वीडन ये दोनों ऐसे देश हैं जो कि यहाँ पर बात करते हैं कि हमें नाटो को ज्वाइन करना है। अब नाटो को ज्वाइन करने के पीछे एक बहुत बड़ा विवाद उठ रहा है। यहाँ पर आपको फिनलैंड देखने को मिल जाएगा और यहीं पर पास में आपको स्वीडन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब ये आप देख पाओगे, हम लोग बात करेंगे खासकर थोड़ी सी ज़्यादा फिनलैंड के बारे में। फिनलैंड और रशिया दोनों के बीच में एक बहुत लंबा चौड़ा बॉर्डर शेयर होता है। अब आज के टाइम पर जो रशिया यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है वो भी इसी चीज़ को लेकर है। यूक्रेन ने बोला कि भैया मुझे नाटो को ज्वाइन करना है। नाटो क्या है? यह है नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि थर्टी नेशंस का एक ग्रुप है। इस ग्रुप को यहाँ पर लीड करता है अमेरिका, ये ध्यान रखना। अब इस ग्रुप का मेजर फोकस यह है कि हम लोग यहाँ पर अपने आप को थोड़ा सा और ज़्यादा यूनिटी में रखें, एकता में रखें। और इस ग्रुप ने यहाँ पे ये भी बोल रखा है, नाटो का आर्टिकल फाइव ये बोलता है कि देखो अगर कोई भी देश इन तीन तीस देशों के ऊपर में से किसी भी एक देश के ऊपर अटैक करता है तो ये नाटो की सारी कंट्रीज मिलकर उसके ऊपर अटैक करेंगी। तो मतलब नाटो के अंदर ज्वाइन होने से एक सिक्योरिटी मिल जाएगी। यही यूक्रेन डिसाइड कर रहा था कि मुझे नाटो ज्वाइन करना है। रशिया ने मना किया बार बार, मैं यूक्रेन को नाटो ज्वाइन होने नहीं दूंगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर यूक्रेन एक बहुत लंबा चौड़ा बॉर्डर शेयर करता है रशिया के साथ में। अगर यूक्रेन नाटो को ज्वाइन कर लेता है तो अमेरिका यहाँ पर रशिया के बॉर्डर पर आकर बैठेगा और कोई भी यहाँ पर गड़बड़ी होती है इस बॉर्डर पर, मान लो इधर से अटैक होता है पहले, फिर रशिया बाद में रिटेलिएशन में एक छोटा सा भी अटैक कर देता है, तो ये पूरा नाटो एक्टिव हो जाएगा, आर्टिकल फाइव एक्टिव हो जाएगा, ये सारी कंट्रीज मिलकर फिर रशिया पे अटैक करने लगेंगी। तो बेसिकली रशिया अपने एरिया को प्रोटेक्शन देने के चक्कर में अगर हम लोग बात करें तो इन कंट्रीज़ को नाटो ज्वाइन नहीं करने दे रहा है। और इसी प्रकार से अभी फिनलैंड एक देश निकल कर आया और इसी के बारे में स्वीडन है, स्वीडन ये दो देश निकल कर आए, इन्होंने बोला कि भैया हमें भी नाटो ज्वाइन करना है। बाकी ये कंट्रीज ऑलरेडी नाटो का मेंबर है, ध्यान रखना, ठीक है, जो रशिया के पास में है। तो यहाँ पर रशिया ने सीधा सीधा मना कर दिया कि भाई स्वीडन फिनलैंड हम दोनों को यहाँ पर ये नाटो ज्वाइन नहीं होने देंगे, क्योंकि अगर ये नाटो ज्वाइन होते हैं तो फिर इससे अगेन रशिया को काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आने लगेंगी। यहाँ पर स्वीडन है और इधर आपको ये फिनलैंड नजर आ जाएगा। क्लियर हुआ इतनी बात। नाटो के बारे में मैंने आपको बता दिया नाटो क्या है, थर्टी नेशंस हैं और उसके बाद में यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर आपको ब्रसेल्स बेल्जियम में देखने को मिलेगा। ये थर्टी नेशंस एक साथ नहीं आए थे, धीरे धीरे करके यहाँ पर कंट्रीज इसके अंदर ऐड होती हुई चली गई हैं। प्लस नाटो का आर्टिकल फाइव क्या बोलता है ये भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। उसके बाद में ये इन्फॉर्मेशन देखो, यहाँ पे स्वीडन और फिनलैंड ये नाटो को क्यों ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि ये सोच रहे हैं कि अभी जो यूक्रेन के साथ में हो रहा है वो हमारे साथ में ना हो जाए, तो हम लोग को एक प्रोटेक्शन मिल जाएगा। तो बेसिकली ये इनका एक मेजर फोकस है। क्लियर हो गया। तो ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर I hope आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो चुकी है। आगे आते हैं। उसके बाद में यहाँ पे हम लोगों ने एक आर्टिकल के बारे में चर्चा की थी, वह है फर्टिलाइज़र प्रॉब्लम, यानी खाद को लेकर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। इंडिया जो है बेसिकली एक प्रॉब्लम फेस कर रहा था फर्टिलाइज़र की सप्लाई में, उसी को लेकर Indian Express ने एक आर्टिकल पब्लिश किया। जैसा कि आप लोग इस पूरे आर्टिकल को देख पा रहे होंगे। अब इसमें से इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि भारत के अंदर इस खाद की कितनी रिक्वायरमेंट है। देखो, इंडिया यहाँ पर कंज्यूम करता है 500 एल एम टी फर्टिलाइज़र हर साल, और पिछले 10 सालों में हम लोग इतना फर्टिलाइज़र हर साल कंज्यूम कर रहे हैं। प्लस यहाँ पे हमारी केंद्र सरकार जो है इसी चक्कर में फर्टिलाइज़र को लेकर एक सब्सिडी बिल लेकर आई है। सब्सिडी बिल का मतलब यहाँ पर यह है कि सरकार जो है इसके बदले में थोड़ी सी छूट या फिर थोड़ा सा पैसा यहाँ पर इस फर्टिलाइज़र के बदले में प्रोवाइड करवा देगी। ठीक है, यानी एक सब्सिडी मिल जाएगी लोगों को, हमारे फार्मर्स को, अगर वो इस फर्टिलाइज़र को खरीदेंगे तो। क्लियर हुआ। इस सब्सिडी को यहाँ पे बढ़ाया गया, इसके लिए अलग से बजट लेकर आया गया, ये यहाँ पर मेंशन किया। अब जब हम लोग बात करते हैं खाद की, तो खाद दो प्रकार के आपको देखने को मिलेंगे। एक तो होता है डायरेक्टली यूरिया, ये तो आपको पता है। दूसरा होता है नॉन यूरिया फर्टिलाइजर। अब जो नॉन यूरिया फर्टिलाइजर होता है इसमें अलग अलग प्रकार होते हैं, जैसे कि डाई अमोनियम फॉस्फेट हो गया, प्लस म्यूरेट ऑफ पोटाश यानी एमओपी हो गया। तो ये सारे नॉन यूरिया फर्टिलाइजर हैं। अब ये नॉन यूरिया फर्टिलाइजर थोड़ा सा महंगा पड़ जाता है, कॉस्टली हो जाता है, इसकी वजह से सारे फार्मर्स इसको अफोर्ड नहीं कर पाते। अब जब अफोर्ड नहीं कर पाते तो बार बार यूरिया का ही इस्तेमाल करते हैं, और यूरिया को एक हद से ज़्यादा इस्तेमाल करने के बाद यहाँ पर आप कह सकते हो एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, उससे यहाँ पर आप कह सकते हो एग्रीकल्चर के अंदर काफ़ी बड़ा लॉस देखने को मिल सकता है। ये क्लियर हुआ। तो इसी वजह से यहाँ पर सरकार ने फोकस किया कि हम लोग यूरिया के ऊपर नीम कोटिंग कर देंगे, यानी कि जो नीम होता है ना, नीम की कोटिंग कर देंगे तो इससे यूरिया से कोई ज़्यादा नुकसान होगा नहीं। क्लियर हो गया। अब इससे पता चलता है कि भारत के अंदर फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट बड़ी है। 2018, 19 और 2021 का डेटा यहाँ पर दिया गया। इंडिया ने फर्टिलाइजर्स का इंपोर्ट बढ़ाया है पिछले टाइम में, पहले 18.84 मिलियन टन्स का हुआ था, तो अब यहाँ पर 20.33 मिलियन टन्स का देखने को मिला है। उसके बाद में इंडिया जो है यूरिया का टॉप इंपोर्टर है। हम लोग काफ़ी सारे देशों से इस चीज़ को इंपोर्ट करते हैं। फर्टिलाइज़र के प्रकार में ऑलरेडी आपके साथ मैं डिस्कस कर चुका हूँ। प्लस यहाँ पे ये जो यूरिया है ये एक नीम कोटिंग वाला यूरिया है, ध्यान रखना। अब ये जो नीम कोटेड यूरिया होता है इसके अपने आप में काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं।
तो भारत के अंदर फर्टिलाइज़र की जो डिमांड है वो लगातार इंक्रीज हो रही है। सरकार इस पर सब्सिडी भी देती है यूरिया के ऊपर। हमारी केंद्र सरकार यहाँ पर सब्सिडी देती है जो भी फर्टिलाइज़र मैन्युफैक्चरर्स हैं, यानी कि इस खाद को जो बना रहे हैं उनको यहाँ पर सब्सिडी मिल जाती है। उसके बाद में यहाँ पर आप देख पाओगे जो नॉन यूरिया फर्टिलाइज़र्स हैं उन पर भी यहाँ पर एक सब्सिडी मिल जाती है। क्लियर हुआ? नॉन यूरिया फर्टिलाइज़र्स बेसिकली जो इनका प्राइस वगैरह होता है वो यहाँ पर फिक कंपनीज फिक्स करती हैं, एक डी कंट्रोल प्राइस होता है। लेकिन यहाँ पर जो हमारी केंद्र सरकार है वो थोड़ा सा इसके ऊपर भी सब्सिडी प्रोवाइड करवा देती है। ये सब्सिडी की बात हो गई है। अब बात करें कि कोरोना का क्या इंपैक्ट पड़ा फर्टिलाइजर सप्लाई के ऊपर, तो एक भारी भरकम इंपैक्ट पड़ा है। इस पेंडेमिक की वजह से हमने देखा कि जो फर्टिलाइज़र का प्रोडक्शन है, इसका इम्पोर्ट है, ट्रांसपोर्टेशन है दुनिया भर में, वो यहाँ पर थोड़ा सा कम हुआ है। अब चाइना एक सबसे बड़ा फर्टिलाइज़र का एक्सपोर्टर था, लेकिन चाइना ने क्या किया, कोरोना के टाइम पर इस अपने एक्सपोर्ट को कम कर दिया, रिड्यूस कर दिया। इसकी वजह से भारत के ऊपर एक इम्पैक्ट पड़ा। भारत चाइना से काफ़ी सारा यहाँ पे फॉस्फेटिक इंपोर्ट करता था, बट यहाँ पे चाइना ने जब एक्सपोर्ट को कम किया तो हमारे पास वो प्रॉपरली फर्टिलाइजर्स आ नहीं पाए। ये यहाँ पर मेंशन किया। उसके बाद यहाँ पे Europe, America, Brazil, South Asia, इन सभी एरियाज़ के अंदर इस फर्टिलाइज़र की डिमांड बढ़ गई थी। डिमांड बढ़ रही थी, सप्लाई बहुत ज़्यादा कम हो चुकी थी इस कोविड की वजह से। सरकार ने एक इनिशिएटिव चलाया है फर्टिलाइज़र को लेकर, वो है यूरिया के ऊपर। जब मैंने आपको बताया जो नॉन यूरिया फर्टिलाइज़र है उनके दाम काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे, इस वजह से लोग यहाँ पे फार्मर्स जो हैं वो यूरिया का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो इसी वजह से यूरिया के अंदर नीम की कोटिंग कर दी गई है। अब नीम कोटिंग वाला जो यूरिया है ये बेसिकली सॉइल की हेल्थ को इंप्रूव करता है, प्लस प्लांट को प्रोटेक्शन देता है, प्लस यहाँ पे जो हमारी फसल है उसको कीड़ा कीटाणुओं से बचाता है। क्लियर हो गया, आगे आते हैं। फिर अगले आर्टिकल में हमने फोर्टिफिकेशन ऑफ राइस के बारे में जाना था। फोर्टिफिकेशन आपको पता है, इसको लेकर एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है। बताया गया कि भाई यहाँ पर जो फोर्टिफिकेशन ऑफ राइस है इसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स लोगों के अंदर देखने को मिल रही हैं, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे जो ट्राइबल पीपल हैं झारखंड के अंदर, ठीक है, वो पहले से उनके बॉडी के अंदर आयरन जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा है। अब आयरन ज़्यादा हो जाएगा। अब जब आप लोग ये फोर्टिफिकेशन राइस उनको दोगे, फोर्टिफिकेशन राइस क्या होता है आगे मैं आपको बताऊंगा। तो इससे क्या होगा, न्यूट्रिशन या फिर जो आयरन है वो थोड़ा सा और ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से वो ट्राइबल पीपल काफ़ी बीमार हो सकते हैं। ये यहाँ पर मेंशन किया गया, उनको काफ़ी सारी बीमारियाँ बढ़ सकती है, क्योंकि आपको पता है कोई भी चीज़ अगर वो एक लिमिट से ज़्यादा हो जाती है तो अपने आप में वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। अब फोर्टिफिकेशन की जब हम लोग बात करते हैं तो FSSAI यानी कि food safety and standards authority of India, इन्होंने यहाँ पर इस फोर्टिफिकेशन को डिफाइन किया है। इन्होंने यहाँ पर बताया कि देखो फोर्टिफिकेशन का मतलब होता है कि मान लो कोई चावल है, फोर्टिफिकेशन हम लोग किसी भी खाने में कर सकते हैं, फूड के अंदर किसी भी जगह पर फोर्टिफिकेशन किया जा सकता है।
लेकिन मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर चावल से समझा रहा हूँ। चावल के अंदर अभी मान लो न्यूट्रिएंट्स थोड़े से कम है, तो अलग से जानबूझकर उसके अंदर कुछ एडिशनल न्यूट्रिएंट्स डाल देना, इसी को हम लोग फोर्टिफिकेशन बोलते हैं। फोर्टिफिकेशन तीन प्रकार का होता है। कमर्शियल फोर्टिफिकेशन, जहाँ पर आप कह सकते हो आटे के अंदर मिला दिया हमने न्यूट्रिएंट्स को, बहुत आसान होता है। होम फोर्टिफिकेशन, घर में हम कुछ खा रहे हैं उसमें विटामिन डी की ड्रॉप्स मिला दी तो वहाँ पर कुछ विटामिन ऐड कर दिए, मिनरल्स ऐड कर दिए, वो भी एक फोर्टिफिकेशन है। तो जानबूझकर कुछ अलग से न्यूट्रिएंट्स खाने में ऐड कर देना वो फोर्टिफिकेशन कहलाता है। अब ये फर्स्ट और थर्ड वाला तो काफ़ी आसान है, लेकिन सेकंड वाला आता है वो है बायोफोर्टिफिकेशन। इसके अंदर हम लोग दो फसल की ब्रीडिंग करवाने के बाद में हमारे पास एक नई ब्रीडिंग आती है। दो फसल है जिनके पास न्यूट्रिएंट्स बहुत कम है, जब दोनों की ब्रीडिंग करवा देते हैं तो हमारे पास एक नई फसल बनती है, उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स थोड़े से ज़्यादा होते हैं। अब यहाँ पे चावल के लिए भी इसी प्रकार से फोर्टिफिकेशन होता है, अलग अलग प्रकार होते हैं और इसी में एक प्रकार होता है एक्सट्रूजन का। एक्सट्रूजन में क्या होता है, जो टुकड़े वाले चावल होते हैं, टूटे फूटे वाले, उन सबको यहाँ पर पीस दिया जाएगा, चावल का आटा बनाया जाएगा, उसको मिक्स किया जाएगा, पानी डाला जाएगा, इधर से माइक्रो न्यूट्रिएंट्स डाले जाएंगे और हमारे पास वो पूरा का पूरा पेस्ट तैयार हो जाएगा। फिर उसको एक्सट्रूजन मशीन में डाला जाएगा, टेम्परेचर बढ़ाया जाएगा और उसके बाद हमारे पास कुछ इस प्रकार से कर्नल्स मिल जाते हैं, चावल मिल जाता है। तो इसके अंदर हम लोगों ने न्यूट्रिएंट्स को ऐड कर दिया। फोर्टिफिकेशन की ज़रूरत क्यों है? ज़रूरत इसलिए क्योंकि आज के टाइम पर भूखमरी हमारे देश में ज़्यादा है, प्लस यहाँ पे एनीमिया यानी कि जो वेमेन है, हर सेकेंड वेमेन एनीमिया से सफ़र कर रही है, उनके बॉडी के अंदर ब्लड की कमी है, आयरन की कमी है, तो बेसिकली लोगों को प्रॉपर खाना नहीं मिल पाता है। तो यहाँ पर इसी वजह से फोर्टिफिकेशन की हम लोग को आवश्यकता पड़ जाती है। क्लियर हो गया। और इंडिया की जो कैपेसिटी है फोर्टिफिकेशन की वो लगातार इंक्रीज हो रही है। फोर्टिफिकेशन के फायदे काफ़ी सारे हो सकते हैं, हेल्थ और न्यूट्रिशन लेवल को इंप्रूव कर सकता है। हालांकि इसमें के प्रॉब्लम्स भी है। प्रॉब्लम सबसे पहला है कि भाई हम लोग प्रकृति के अगेंस्ट में काम कर रहे हैं, यानी कि अभी हम लोग फोर्टिफिकेशन कर रहे हैं, अगर कोई नेचुरली हम लोग को न्यूट्रिएंट वाला खाना मिलता है तो उसकी बात अलग है, लेकिन अगर जानबूझकर किसी चीज़ के अंदर हम लोग अलग से न्यूट्रिएंट्स को ऐड करते हैं तो वो प्रकृति के खिलाफ हो जाता है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। क्लियर हो गया। फिर उसके बाद में कभी-कभी प्रॉब्लम ये होती है कि किसी व्यक्ति की मेडिसिन यानी दवाइयाँ वगैरह चल रही हैं और वो अगर इस फोर्टिफिकेशन को लेता है यानी इस फूड को लेता है जहाँ पर अलग से न्यूट्रिएंट्स को ऐड किया गया है, तो इसकी वजह से यहाँ पर उसको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। जो बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स है वो थोड़े से बढ़ सकते हैं और इससे यहाँ पर उसकी डेथ तक हो सकती है। क्लियर हुआ। फिर अगले आर्टिकल पर हमने डिस्कस किया था गुजरात के अंदर भी स्काईफॉल देखने को मिला। बेसिकली जब पता लगाया एक्सपर्ट्स ने तो बताया ये भाई चाइना का एक रॉकेट है, ठीक है, जो चाइना का रॉकेट है इसका कूड़ा है, मतलब चाइना का रॉकेट नहीं, उसका एक डेबरी, एक टुकड़ा सा देखने को मिलेगा जो कि अभी गुजरात में गिरा। अब इसी कूड़े को हम लोग बोलते हैं स्पेस डेब्रिस। आपको पता होगा स्पेस डेब्रिस का मतलब है अंतरिक्ष का कचरा। तो इस प्रकार से आप देख पाओगे जो पिक्चर है कितनी सुंदर से पृथ्वी लग रही है, लेकिन जो आसपास आपको वाइट वाइट कलर से दिख रहा है ये सब यहाँ पे कचरा है। और यहाँ पे आने वाले टाइम पर एक्सपर्ट्स बोलते हैं कि जो हमारी पृथ्वी है कुछ इस प्रकार से दिखने वाली है जिसके आसपास इतने बड़े बड़े रिंग्स होंगे, तो आपको बड़ी खूबसूरत सी लग रही है, लेकिन ये सिर्फ इस प्रकार से खूबसूरत सी लग रही है, असल में वो ऐसा देखने को मिलेगा क्योंकि ये सब है कचरा।
ठीक है, ये सब कचरा है, स्पेस डेबरी है। अब ये स्पेस डेबरी क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। मान लो कोई रॉकेट या फिर कोई भी हमने यहाँ पर अपना मिशन लॉन्च किया। अब मिशन लॉन्च किया तो एक रॉकेट के माध्यम से किया। अब उस रॉकेट ने सैटेलाइट को तो लॉन्च कर दिया और वो रॉकेट वहीं पर बर्स्ट हो गया। वहीं पर आप कह सकते हो वो पूरा का पूरा कूड़ा बन गया, अंतरिक्ष में वो इसी प्रकार से तैरता रहेगा। वो सब यहाँ पे अंतरिक्ष में जाके कचरा बन जाता है। अंतरिक्ष का कचरा आने वाले टाइम पर बहुत खतरनाक हो सकता है। खतरनाक ये हो सकता है कि आज के टाइम पर हमारे पास जितनी भी सैटेलाइट्स है वो सब आपस में ख़त्म हो सकती हैं। तो आप कहोगे सारी सैटेलाइट्स, हाँ, इसी को हम लोग बोलते हैं कैसलर सिंड्रोम। कैसलर सिंड्रोम के अंदर क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि अगर एक सैटेलाइट, क्योंकि यहाँ पर देखो दिक्कत यह है कि अंतरिक्ष का जो कचरा है वो सत्ताईस हज़ार किलोमीटर पर आवर की स्पीड से घूम रहा है, तैर रहा है, तो बहुत तेज़ स्पीड है। और मान लो यहाँ पर एक कचरा दूसरे से टकराया और फिर दूसरा तीसरे से टकराया, तीसरा चौथे से टकराया, तो आपस में टकरा कर यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो सैटेलाइट है, यहाँ पर इसकी सारी जो ब्रह्मांड के अंदर सैटेलाइट वगैरह आज के टाइम पर घूम रही हैं वो सब यहाँ पे ख़त्म हो जाएंगी। इसी को हम लोग कैसलर सिंड्रोम बोलते हैं। क्लियर हुआ। अब इसी अंतरिक्ष कचरों को टैकल करने के लिए इसरो का एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है नेत्रा प्रोजेक्ट। ठीक है, ध्यान रखना, ये जो प्रोजेक्ट नेत्रा है ये एक अर्ली वार्निंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा हमारे स्पेस में, जो कि क्या करता है, ये क्या करेगा, ये बेसिकली अंतरिक्ष कचरे को डिटेक्ट करेगा और उसके बाद में हमारी इंडियन सैटेलाइट्स को खतरे से बचाएगा। क्योंकि हमारी जो सैटेलाइट्स हैं, अब यहाँ पे क्या होगा, हम लोग जब उसको लॉन्च करेंगे तो इससे पॉसिबिलिटी है वो कचरे से टकराकर बेकार हो जाए, और इसी वजह से काफ़ी बार डिले कर देते हैं हम लोग अपने सैटेलाइट को लॉन्च करने में, क्योंकि रास्ते में कोई कचरा आ जाता है। तो ये प्रोजेक्ट क्या करेगा, उसको आइडेंटिफाई करेगा और एक अर्ली वार्निंग देगा ताकि हम लोग अपने हिसाब से अपने अच्छे से स्टेप उठा सकें। अब नेत्रा प्रोजेक्ट के बेनिफिट्स क्या हो सकते हैं? देखो बेनिफिट ये है, ये छोटे से छोटा और बड़े से बड़े कचरे को डिटेक्ट कर सकता है, जैसे कि 10 सेंटीमीटर का भी और प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो कि बड़े से बड़े साइज़ का भी आपको ये कचरा देखने को मिलेगा, उन सभी को ये डिटेक्ट कर पाएगा। क्लियर हुआ। फिर अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था बुद्ध पूर्णिमा के बारे में। आर्ट एंड कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो जाएगा। हमारे पीएम ने यहाँ पर अभी जो है लॉर्ड बुद्धा को लेकर काफ़ी सारी बातें बोली हैं और ये सारी बातें बुद्ध पूर्णिमा पर बोली गई हैं। प्लस हमारे पीएम ने नेपाल को विजिट किया इस स्पेशल से ओकेजन पर। जब हम लोग बात करते हैं बुद्धा के बाद में, बुद्धा के बारे में, तो यहाँ पर आप देख पाओगे जो गौतम बुद्धा हैं इनका जन्म होता है और जन्म के साथ साथ यहाँ पर आप कह सकते हो ये बुद्धिज़्म के फाउंडर बनते हैं। इनको हम लोग यहाँ पर आप कह सकते हो जब इनका जिस दिन बर्थ हुआ, इसी बर्थ वाले दिन पर हम लोग बुद्ध पूर्णिमा के तौर पर भी जानते हैं, इसको हम लोग वैशाख के नाम से जानते हैं। 1999 में जो यूएन डेजिग्नेटेड डे है, इसी ने यहाँ पर इस डे को इतना ज़्यादा महत्व दिया। प्लस आज के टाइम पर देखो ये बोला जाता है कि बुद्धा को लेकर तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ पर गौतम बुद्धा का बर्थ होता है बुद्ध पूर्णिमा के दिन, फिर वो एनलाइटमेंट को अटेन करते हैं और साथ ही साथ महापरिनिर्वाणा भी देखने को मिलता है। इसका मतलब क्या आपको समझाता हूँ।
देखो, गौतम बुद्धा का जन्म कहाँ पे होता है? लुम्बिनी के अंदर, नेपाल में। इसी वजह से पीएम ने रिसेंट डेज में नेपाल को विजिट किया। उसके साथ साथ यहाँ पर गौतम बुद्धा बिहार के अंदर बोधगया में एनलाइटमेंट लेते हैं, ठीक है, यानी कि स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस को यहाँ पर फेस करते हैं। फिर उसके साथ साथ यहाँ पर बाद में गौतम बुद्धा की डेथ हो जाती है, जिसको हम लोग महा, महा परिनिर्वाणा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो डेथ होती है गौतम बुद्धा की लगभग 80 के एज में, 483 बीसी की बात है, कुशीनगर उत्तर प्रदेश में डेथ होती है। तो ये तीन चीज़ें यहाँ पर, इन तीन चीज़ों को देखते हुए हम लोग बुद्ध पूर्णिमा सेलिब्रेट करते हैं। आप लोग ध्यान रखना, बुद्ध पूर्णिमा को यहाँ पर मनाया जाता है। उसके बाद में यूनेस्को की कुछ हेरिटेज साइट्स आपको देखने को मिल जाएंगी जो कि बुद्धिज़्म से रिलेटेड हैं, जैसे कि आर्कोलॉजिकल साइट ऑफ नालंदा महावीरा, उसके बाद बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे सांची में, फिर महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स हो गया बोधगया बिहार के अंदर, अजंता केव्स हो गई औरंगाबाद के अंदर। ये सब बुद्धिज़्म से रिलेटेड हैं और इनको यूनेस्को हेरिटेज का टैग मिला हुआ है। तो बुद्धिज़्म के बारे में हम लोगों ने जान लिया। उसके बाद में अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 के बारे में, क्योंकि एक डिस्प्यूट उठ रहा है ज्ञानवापी मॉस्क को लेकर, ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर। आपको बताएं रिसेंट डेज में यहाँ पर काफ़ी चर्चा हुई है ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर। बोला गया कि ज्ञानवापी मस्जिद के अंदर एक शिवलिंग पाया गया है और उस शिवलिंग को देखते हुए ये जो ज्ञानवापी मॉस्क है, मस्जिद है, इसको हटा देना चाहिए। देखो पहले मैं आपको थोड़ा सा इस मॉस्क की लोकेशन दिखा देता हूँ, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे, यहाँ पे जो वाराणसी के अंदर काशी विश्वनाथ मंदिर है, काशी विश्वनाथ मंदिर से सटी हुई आपको ये ज्ञानवापी मस्जिद देखने को मिल जाएगी, ठीक है। ये मस्जिद है तो यहाँ पर ये काशी विश्वनाथ मंदिर है, ध्यान रखना। फिर एक और पिक्चर दिखा देता हूँ। तो बेसिकली आप लोग यहाँ पर देख पाओगे ये रहा ज्ञानवापी मस्जिद और इधर यहाँ पे काशी विश्वनाथ मंदिर, तो ये दोनों बिल्कुल सटे हुए हैं। अब ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर एक कंट्रोवर्सी हो गई है। बोला जाता है कि यहाँ पर देखो जो मस्जिद है ज्ञानवापी, इसको आ, मतलब पहले यहाँ पर मंदिर हुआ करता था, इसको औरंगजेब ने तोड़ दिया था। लगभग 1699 में मुगल शासक औरंगजेब ने यहाँ पर काशी विश्वनाथ मंदिर को तोड़वा कर वहाँ पे ज्ञानवापी मस्जिद बनवा दी थी। उसके बाद में जो नया आज के टाइम पर जो ज्ञानवापी मंदिर, सॉरी ज्ञान वो आपको विश्वनाथ मंदिर देखने को मिलता है, वो काशी विश्वनाथ मंदिर जो वर्तमान में देखने को मिलता है वो बेसिकली उसका निर्माण करवाया गया था 1780 में, जो इंदौर की महारानी है अहिल्याबाई होलकर के थ्रू। क्लियर हुआ? इतना आपको क्लियर हो चुका है। तो ज्ञानवापी मॉस्क के बारे में, इस डिस्प्यूट के बारे में आपको एक एक बात पता है, इसमें ज़्यादा डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अब बात आती है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 के बारे में। अब यहाँ पे मुद्दा ये उठा, जब लोगों ने देखा और काफ़ी सारी मीडिया के अंदर कवरेज मिली कि शिवलिंग पाया गया है, तो उसके बाद में लोगों का कहना यह है कि हम लोग को वापस से उस जगह पर मंदिर चाहिए। तो क्या ऐसा पॉसिबल है? तो देखो ऐसा पॉसिबल यहाँ पर प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के रहते नहीं हो पाएगा। अब ये प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 क्या बोलता है? यहाँ पर ये बोलता है an act to prohibit conversion of any place of worship and the provide for the maintenance of the religious character of any place of worship as it existed on the fifteenth day of August 1947। यहाँ पर मतलब क्या है? देखो 15 अगस्त 1947, ये तारीख याद है सबको, इस दिन देश आज़ाद हुआ। अब यहाँ पे प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट कब आया था? 1991 में। इसने यहाँ पर यह बोला कि 15 तारीख 1947 जब देश आज़ाद हुआ, देश की आज़ादी वाले दिन जो भी यहाँ पर मंदिर था या जो भी मस्जिद था, देश की आज़ादी वाले दिन जो भी एरिया पर मंदिर था, मस्जिद था, कोई भी रिलीजियस प्लेस थी, किसी भी रिलीजन की, चाहे चर्च था, कुछ भी था, वो वैसा का वैसा ही रहेगा। हालांकि यहाँ पर उस मंदिर से पहले वहाँ पे मस्जिद हुआ करता था, लेकिन आज़ादी के टाइम पे तो मंदिर है ना, तो वो यहाँ पर वो मंदिर ही रहेगा या फिर वो मस्जिद रहेगा। जैसी चीज़ थी वो वैसी रहेगी जैसे आज़ादी के टाइम पर थी। इसके अंदर एक एक्सेप्शन रखा गया था, एक अपवाद में रखा गया किसको, जो हमारा अयोध्या वाला केस है, ठीक है, बाबरी मस्जिद वाला केस है, उसको यहाँ पर एक्सेप्शन में रखा गया था। तो ये हमारा पूजा स्थल कानून यानी प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 आपको देखने को मिल जाएगा। ये 1991 में कांग्रेस की जो नरसिम्हा राव सरकार थी वो यहाँ पर इस एक्ट को लेकर आए थे। क्लियर हुआ? तो इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। अभी इस एक्ट के अंदर एक एक्सेप्शन दे रखा है, जो अयोध्या वाला डिस्प्यूट है वो बेसिकली एक्सेप्शन के अंदर है, अपवाद के अंदर में। प्लस इसी एक्ट का सेक्शन सिक्स बोलता है कि भाई यहाँ पर जो भी व्यक्ति अगर ये काम करता है, मतलब कि इस एक्ट के अगेंस्ट में जाता है, तो उसके ऊपर पेनल्टी वगैरह चार्ज की जाएगी, प्लस उसको पनिशमेंट भी मिलेगा। आगे आते हैं। फिर हमने नेक्स्ट आर्टिकल में डिस्कस किया था एंडोसल्फान ट्रेजेडी के बारे में। तो अभी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का एक स्टेटमेंट आया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि केरला ने अभी तक कुछ भी नहीं किया है एंडोसल्फान विक्टिम्स के लिए। यानी देखो, केरला के अंदर एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी आई थी आज से कई साल पहले, और वो एंडोसल्फान को लेकर थी। हुआ क्या था, देखो एंडोसल्फान क्या होता है, मैं आपको कुछ डायरेक्टली पॉइंट बताता हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर इस वाले में आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। एंडोसल्फान बेसिकली एक वाइडली बैंड पेस्टिसाइड है। पेस्टिसाइड क्या होता है, जो कि कीटनाशक यानी कि कीटाणु को मारने के लिए काम करता है। तो फसलों के अंदर इस एंडोसल्फान का यूज़ किया जाता था। अब केरला ने यहाँ पर इस एंडोसल्फान का यूज़ किया, लेकिन बोला गया ये एंडोसल्फान काफ़ी खतरनाक निकला। इतना खतरनाक निकला कि दुनिया भर की कंट्रीज़ ने इस एंडोसल्फान को बैन कर दिया। इनफैक्ट 29 अप्रैल 2011 में आप देख पाओगे इस एंडोसल्फान के यूज़ को स्टॉकहोम कन्वेंशन ने भी बैन कर दिया। सभी कंट्रीज़ यहाँ पर बैन कर रहे थे। और 13 मई 2011 में ही क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने भी यहाँ पर इसके ऊपर बैन लगा दिया। इसके प्रोडक्शन के ऊपर, इसके स्टोरेज के ऊपर और इसकी बिक्री के ऊपर बैन लगा दिया। ऐसा क्यों? क्योंकि इसको अगर फसल पर छिड़कते तो इससे यहाँ पर काफ़ी सारी बीमारियाँ आ रही थी बच्चों के अंदर में। इसके बहुत खतरनाक इम्पैक्ट थे एनवायरनमेंट के ऊपर में, जैसे ब्रेन से रिलेटेड बीमारियां थी, न्यूरोटॉक्सिसिटी थी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि बॉडी का शेप चेंज हो जाता था, तो बहुत बुरे बुरे असर बॉडी के ऊपर देखने को मिल रहे थे। ये डायरेक्टली यहाँ पर ब्रेन को डिस्ट्रॉय कर रहा था। तो ऐसे ही यहाँ पर लगभग आप कह सकते हो मिड सेवेंटीज़ की बात है, केरला के गाँव के अंदर इस एंडोसल्फान का बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया। लगभग 4600 हेक्टेयर के अंदर इसका यूज़ किया, जो काजू की फसल होती है उसके ऊपर यूज़ किया गया, और इससे देखने को मिला कि काफ़ी सारी बीमारियां फैल गई। ठीक है, एंडोसल्फान का यूज़ हम लोग अलग अलग फसलों पर करते हैं, जैसे कि कॉटन हो गया, cashew nut, tea, paddy, tobacco, इन सब चीज़ों पर हम इसका इस्तेमाल करते हैं। ध्यान रखना इसके बारे में, इसी वजह से चर्चा में है। तो यहाँ पर केरला से उस समय बोला गया था कि भाई आप यहाँ पर इन विक्टिम्स को एक कंपनसेशन, एक मुआवजा दोगे, क्योंकि यहाँ पर ये सारे लोग मर चुके हैं।
और पाँच लाख रुपए ईच, यानी कि मान लो कोई भी विक्टिम है तो उसकी फैमिली को पाँच लाख रुपए तक मिल जाने चाहिए। तो केरला सरकार ने अभी तक बहुत कम लोगों को, अट्ठारह उन्नीस लोगों को ये कंपनसेशन दिया है जब से अब तक, और बाकी सारे लोग ऐसे ही आपको देखने को मिल जाएंगे, उनको कोई भी कंपनसेशन अभी तक नहीं मिला है। तो यही यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने मुद्दा उठाया है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला लगभग जो विक्टिम्स हैं वो चार हज़ार के आसपास, और अभी तक आप लोगों ने आठ लोगों को ही कंपनसेशन दिया है, तो आपने कुछ नहीं किया इस ट्रेजेडी को लेकर, मतलब ये सारी बातें हमें बताई गई हैं, ठीक है। तो I hope आप लोगों को क्लियर हो चुका है। तो एंडोसल्फान का इंपैक्ट कुछ इस प्रकार से बॉडी के ऊपर आपको देखने को मिल जाता है, है ना। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। फिर हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था, भारत ने फाइव जी टेस्ट को अभी पूरी तरह से कंडक्ट कर लिया है और मैं बेसिकली यहाँ पर जो पहला फाइव जी टेस्ट बेड है उसका उद्घाटन कर दिया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप रहा है। इससे क्या होगा, जो टेलीकॉम सेक्टर है बेसिकली वो यहाँ पर सेल्फ रिलायंट हो पाएंगी, है ना, सेल्फ रिलायंट हो पाएंगी। जो क्या होता है, अभी हमें कोई फाइव जी की टेस्टिंग वगैरह करनी है तो उसके लिए यहाँ पे विदेश की हमें मशीन्स का यूज़ करना पड़ता है, विदेश की फाइव जी टेस्ट बेड का इस्तेमाल करना होता है। लेकिन अब क्या होगा, हमारे भारत के अंदर ही फाइव जी टेस्ट बेड आ चुका है, उसको सेटअप कर दिया गया है और इसमें जो कॉस्ट लगी है वो दो सौ बीस करोड़ के आसपास लगी है। तो अगर हम लोग अब फाइव जी की तरफ आगे बढ़ेंगे तो उसमें एक बहुत ज़्यादा हेल्प ये फाइव जी टेस्ट बेड करने वाला है। नाउ ये जो फाइव जी इंडिया के अंदर, इसको लेकर थोड़ी सी बात करते हैं फाइव जी टेक्नोलॉजी के बारे में। देखो जो फाइव जी है ये फिफ्थ जनरेशन मोबाइल नेटवर्क है। ऑब्वियस सी बात है, पहले वन जी आया, फिर टू जी, फिर थ्री जी, फिर फोर जी, देन उसके बाद यहाँ पे आता है हमारे पास में फाइव जी। अब फाइव जी की जब बात करते हैं तो काफ़ी हाई स्पीड आपको इंटरनेट मिलेगा। अभी तक हम लोग फोर जी तक हैं, फोर जी का इस्तेमाल करते हैं। फोर जी के अंदर जो हाई स्पीड इंटरनेट है वो वन जी बी पी एस के आसपास मिल जाता है। लेकिन फाइव जी के अंदर जो आपको स्पीड मिलने वाली है वो ट्वेंटी जी बी पी एस यानी कि ट्वेंटी गीगाबिट्स पर सेकंड के आसपास मिलेगी। तो आप इमेजिन कर सकते हो कितनी फास्ट होगी। अब one G, five, two G, three G, four G के बारे में चर्चा करते हैं, इनके इतिहास के बारे में। जो वन जी नेटवर्क है इसको लॉन्च किया गया था नाइनटीन एटीज़ के अंदर और उस समय पर सिर्फ और सिर्फ वॉइस कॉल ही सपोर्ट हो पाती थी। फिर टू जी नेटवर्क को लॉन्च किया गया नाइनटीन नाइन्टी में। वहाँ पर थोड़े से डिजिटल रेडियो सिग्नल का इस्तेमाल करके वॉइस कॉल और साथ ही साथ यहाँ पर थोड़ा सा डेटा ट्रांसमिट कर सकते थे। इंटरनेट की स्पीड 64 के बी पी एस के आसपास मिलती थी। फिर हम लोगों ने साल 2000 में थ्री जी को लॉन्च किया। यहाँ पे अब इंटरनेट स्पीड एक एम बी पी एस से लेकर दो एम बी पी एस की मिलने लगी। तो बेसिकली यहाँ पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और कॉल डिजिटलाइज वे में सारे काम होने लगे। फिर 2009 में फोर जी को लॉन्च कर दिया गया। जब फोर जी लॉन्च हुआ तो इससे यहाँ पर इंटरनेट स्पीड और बढ़ गई। हंड्रेड एम बी पी एस से डायरेक्टली वन जी बी पी एस तक की स्पीड हम लोग को यहाँ पर मिल रही थी। अब उसके बाद फाइव जी के ऊपर काम चल रहा है। फाइव जी के अंदर आपको खूब ज़्यादा ट्वेंटी जी बी पी एस की स्पीड मिलने वाली है। अब फाइव जी के अंदर अलग अलग बैंड मिलेंगे। एक होता है लो बैंड स्पेक्ट्रम, दूसरा मिड बैंड और तीसरा हाई बैंड। यानी आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस प्रकार का इंटरनेट प्रेफर करोगे, ठीक है। लो बैंड के अंदर आपको स्पीड जो है लिमिटेड मिलेगी, हंड्रेड एम बी पी एस के आसपास मिलेगी, और मिड बैंड के अंदर उससे थोड़ी सी ज़्यादा मिलेगी, और हाई बैंड के अंदर आपको फुल स्पीड मिलेगी। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, जब हाई बैंड की स्पीड आप लोगे तो इसमें कॉस्ट भी ज़्यादा लगेगी। फाइव जी के मामले में हम लोग बात करें तो काफ़ी कुछ इंप्रूव होगा डिजिटल वे में। हम लोग अपने इंटरनेट ऑफ थिंग्स को कंबाइन कर पाएंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इन सब चीज़ों की तरफ आगे बढ़ पाएंगे।
लेकिन यहाँ पर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स भी आती हैं 5G के अंदर। सबसे पहली प्रॉब्लम है कि देखो पूरा का पूरा फाइबराइजेशन अभी नहीं हुआ है। फाइबराइजेशन का मतलब है आपको पता होगा जो इंटरनेट मिल रहा है ये ऑप्टिकल फाइबर केबल की मदद से मिल रहा है, और आज के टाइम पर आप कह सकते हो कि हमारे देश में ये जो फाइबर है इसको बहुत ही कम अभी डिप्लॉय किया गया है, तो इस फाइबराइजेशन को बढ़ाना पड़ेगा। फिर उसके बाद में यहाँ पर एक सबसे बड़ी दिक्कत हम लोग को देखने को मिल जाएगी, वो है make in India hardware challenge. इसका मतलब क्या है, देखो होता क्या है इस टेलीकॉम सेक्टर के लिए जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स हैं, यहाँ पर क्या होता है, हम लोग कुछ सामान अगर यूज़ कर रहे हैं अपने इस इंटरनेट के अंदर तो विदेश से मंगा रहे हैं और विदेश के सामान के ऊपर अभी बैन लगा दिया गया है, इसकी वजह से यहाँ पर इंडिया के अंदर उसको डेवलप करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो हार्डवेयर चैलेंज देखने को मिलेगा। तीसरा सबसे बड़ा चैलेंज है हाई स्पेक्ट्रम प्राइसिंग का। मतलब इंडिया का जो 5G spectrum pricing है वो काफ़ी ज़्यादा महंगी होने वाली है पूरे दुनिया भर से आने वाले टाइम पर, यह बताया गया। ठीक है, तो ये कुछ चैलेंजेस भी आपको देखने को मिलेंगे। I hope आप लोग को ये सारी बातें अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। आगे आते हैं। फिर उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने स्टेट ऑफ इनइक्वालिटी के बारे में डिस्कस किया था। इंडिया को लेकर यहाँ पर ये रिपोर्ट आ चुकी है। ये बेसिकली इनइक्वालिटी यानी असमानता को दर्शाती है कि भारत के अंदर असमानता किस प्रकार से चल रही है। तो डिस्कस करते हैं। ये जो स्टेट ऑफ इनइक्वालिटी रिपोर्ट है इसको रिलीज किया गया है इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के थ्रू, ध्यान रखना। फिर उसके बाद मेंशन किया गया, ये जो रिपोर्ट है इसके अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी कि हेल्थ, एजुकेशन, हाउस होल्ड, इन सभी मामले में ये जो इक्वालिटी है वो किस प्रकार से है, यहाँ पे लोगों के बीच में समानता है या असमानता है, ये चीज़ें यहाँ पर देखी जाएंगी। फिर उसके बाद इस रिपोर्ट के अलग-अलग पार्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर इस रिपोर्ट के दो पार्ट हैं, एक तरफ ये इकोनॉमिक एस्पेक्ट को बताएगा, दूसरी तरफ सोशल इकोनॉमिक एस्पेक्ट को बताएगा। और यहाँ पर मेजर फोकस होगा इस रिपोर्ट के अंदर कि लोगों के बीच में ये इनकम डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, यहाँ पे कोई असमान तो नहीं है, ठीक है, लेबर मार्केट कैसा है, हेल्थ को लेकर असमानता तो नहीं है, एजुकेशन या फिर हाउस होल्ड कैरेक्टरिस्टिक्स के मामले में असमानता तो नहीं है। तो इन सब चीज़ों को देखने के लिए यहाँ पर यह रिपोर्ट काम करेगा। अब इस रिपोर्ट के अंदर जो भी डेटा इस्तेमाल किया गया है वो पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे से और साथ ही साथ national family and health survey से इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, P L F S, N F H S और United Information System for Education Plus, यहाँ सभी जगह से डेटा लेकर इस पूरी रिपोर्ट को तैयार किया गया। अब इस रिपोर्ट ने काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन दी है। इन्होंने बताया कि जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है, यानी कि यहाँ पे लोग जो है लेबर के अंदर जो पार्टिसिपेशन के मामले में अगर आप लोग देखोगे तो उसके हालात भी काफ़ी बुरे देखने को मिलेंगे। यहाँ पर इनइक्वालिटी देखने को मिलती है, मतलब भेदभाव काफ़ी देखने को मिलेगा। पहली बात हम लोग बात करें वेल्थ कंसंट्रेशन के मामले में, यानी शहर वाले एरिया के अंदर आप देख पाओगे जो लोग हैं उनके पास में थोड़ा वेल्थ देखने को मिलेगा और गांव वाले एरिया के अंदर लोगों के पास में वेल्थ थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा।
अनएम्प्लॉयमेंट यानी बेरोजगारी की बात करें तो इंडिया के अंदर जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो 4.8 परसेंट का है 2019-20 के अंदर में, और जो वर्कर पॉपुलेशन रेशियो है वो यहाँ पर 46.8 परसेंट का आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे मेंशन ये किया जा रहा है, मैं आपको आगे बताऊंगा अनएम्प्लॉयमेंट रेट के बारे में, आप इस वाले डेटा को देखो, उसको समझने के लिए आप ये देखो, इस वाले डेटा में यहाँ पर एक रूरल, एक अर्बन और एक ऑल इंडिया को लेकर दिया गया है। जो ये डार्क ब्लू वाला बार है ये ऑल इंडिया को रिप्रेजेंट करता है, रेड वाला ये अर्बन एरियाज को, शहर वाले एरिया को, और ये लाइट ब्लू वाला गांव वाले एरिया को। तो इन्होंने बताया कि 2017-18 में जो बेरोजगारी थी वो यहाँ पर आप देख पाओगे कितनी कितनी ज़्यादा थी। सबसे ज़्यादा लंबा बार ग्राफ आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, वो देखने को मिलेगा 2019-20 में। ये सारे ही बार लंबे हो जाते हैं। इन सारे बार को बड़ा होने का मतलब यहाँ पर यह है कि जो बेरोजगारी है वो अनएम्प्लॉयमेंट रेट काफ़ी हद तक बढ़ा है हमारे कंट्री में। फिर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में चर्चा करें तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि लगभग हमारे पास हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर एक इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, एक सुधार देखने को मिला है। साल 2005 में लगभग हमारे पास one lakh seventy two thousand six hundred and eight total health के हेल्थ केयर सेंटर्स हुआ करते थे, वो अभी 2020 के अंदर बढ़कर one lakh eighty five thousand five hundred five के आसपास हो चुके हैं। क्लियर हुआ। बाकी राजस्थान, गुजरात, चंडीगढ़, यहाँ सभी जगह पर हेल्थ केयर सेंटर्स के अंदर एक बहुत बड़ी बढ़ोतरी देखने को मिली है। क्लियर हुआ। Primary health care centres, community health care centre, इन सभी के अंदर। अब आप लोगों से एक सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन यह है कि कल ही मैंने आप लोग को बताया है primary health care centre, secondary health care centre और टर्शरी हेल्थ केयर सेंटर के बीच में डिफरेंस। क्या डिफरेंस होता है नीचे comment सेक्शन में आप लोग को बताना है। फिर उसके बाद बताया हाउस होल्ड कंडीशन के बारे में, यानी कि हम लोग बात करें स्कूल्स के अंदर घरों के मामले में क्या प्रकार की सिचुएशन चल रही है। तो साल 2019-20 में लगभग 95% जो स्कूल हैं वहाँ पर लगभग आप कह सकते हो फंक्शनल टॉयलेट्स आ चुके हैं। ठीक है, स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर टॉयलेट्स आ चुके हैं, तो वहाँ पे भी हाउस होल्ड इंप्रूव हुआ है, यानी कि जो एक आप कह सकते हो ये सिचुएशन है पहले के मुकाबले वो यहाँ पर इंप्रूव होती हुई नजर आई है, ऐसा बताया गया। उसके बाद में मेंशन किया गया कि देखो बहुत सारे एरिया के अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन है वो भी प्रॉपर आपको देखने को मिलेगा, और बहुत सारी जैसे कि दमन एंड दीव, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, यहाँ पे तो 100% इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन आ रहा है, तो यहाँ पर भी इंप्रूवमेंट हुआ है। एजुकेशन के मामले में एक इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, जो एनरोलमेंट रेशियो है वो बढ़ा है, लोगों ने एडमिशन करवाना शुरू किया है। हेल्थ के मामले में आप देख पाओगे जो वेमेंस है उनको चेकअप को लेकर काफ़ी सारी यहाँ पर बेनिफिट्स मिले हैं। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो चेकअप्स को लेकर यहाँ पे जो इनको केयर वगैरह मिलती है वो सब यहाँ पे बढ़ी है, तो हेल्थ के मामले में भी थोड़ी सी चीज़ें बढ़ती हुई नजर आई है, ऐसा बताया गया। हालांकि यहाँ सभी जगह पर इंप्रूवमेंट है, सबसे बड़ी दिक्कत आपको न्यूट्रिशन लेवल पर देखने को मिलेगी। न्यूट्रिशन के मामले में यहाँ पर चीज़ें अभी भी थोड़ी सी डाउन है, क्योंकि अभी भी यहाँ पर काफ़ी सारे बच्चे और काफ़ी सारी जो विमेन हैं वो एनीमिया से सफ़र कर रही हैं। एडोलेसेंट गर्ल्स जो कि यहाँ पर छः सोलह से लगभग ग्यारह से उन्नीस के बीच में आपको देखने को मिल जाएंगी, प्रेग्नेंट वीमेन देखने को मिल जाएंगी जो कि एनीमिया से सफ़र कर रही हैं। उनके बॉडी के अंदर न्यूट्रिशन लेवल कम है, उनका ब्लड बहुत कम है, आयरन लेवल थोड़ा सा कम है।
तो बेसिकली यहाँ पर बोला यह जाता है कि यहाँ पर ये सिचुएशन अभी भी ज़्यादा है, तो एक अर्जेंट अटेंशन लेने की ज़रूरत है ताकि हम लोग क्या कर सकें, इन प्रॉब्लम को भी थोड़ा टैकल कर सकें, क्योंकि न्यूट्रिशन लेवल की जो प्रॉब्लम है वो अभी भी देश में काफ़ी ज़्यादा नज़र आती है। अब यही यहाँ पर कुछ और भी रिपोर्ट आती हैं इनइक्वालिटी को लेकर, जैसे वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट आ गई, इंडिया इनइक्वालिटी रिपोर्ट आ गई और मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। तो इस प्रकार से कुछ और रिपोर्ट्स भी आती हैं। अब आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल में पोल्यूशन और हेल्थ रिपोर्ट को लेकर चर्चा की गई है। तो अभी एक रिपोर्ट आई है पोल्यूशन एंड हेल्थ करके, है ना। इस रिपोर्ट ने मेंशन किया है कि एयर पोल्यूशन की वजह से इंडिया के अंदर साल 2019 में लगभग 16.7 लाख के आसपास डेथ हुई थी, है ना। लगभग हमारे यहाँ पर जितनी भी डेथ हुई इसका 17.8% डेथ सिर्फ और सिर्फ इस वायु प्रदूषण से हुआ है, ऐसा यहाँ पर इस रिपोर्ट ने पब्लिश किया। और इंडिया 2019 में एक टॉप कंट्री बना जहाँ पर सबसे ज़्यादा डेथ हुई है। इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया जो एयर पोल्यूशन है ये अकेला ही यहाँ पर 66.7 लाख के आसपास यहाँ पर डेथ क्रिएट कर चुका है। और लगभग मेंशन किया गया, हम लोग कुछ एनालिसिस देखें तो ये दुनिया भर का डेटा है। दुनिया भर के डेटा में 2015 से आप देख पाओगे काफ़ी सारी लाखों की कगार में लोगों की जान जा रही है सिर्फ और सिर्फ लेड पोल्यूशन की वजह से, एयर पोल्यूशन की वजह से। और एयर पोल्यूशन के बाद में दूसरा सबसे बड़ा पोल्यूशन है वो है लेड पोल्यूशन। लेड पोल्यूशन क्या होता है आगे मैं आपको बताऊंगा। इंडिया की बात करें तो देखो लगभग यहाँ पर 16.7 लाख एयर पोल्यूशन डेथ हुई है, मैंने आपको बताया एयर पोल्यूशन से संबंधित हुई है। प्लस यहाँ पर लेड वाली पोल्यूशन भी आपको देखने को मिल जाएगा, उससे भी काफ़ी सारी डेथ हुई है। यहाँ पे मैं आपको बताऊँ सबसे ज़्यादा डेथ कहाँ पर कहाँ पर हुई है, तो यह मेंशन किया गया इंडो गंगेटिक प्लेन पर। तो इंडो गंगेटिक प्लेन आपको ये वाला रीजन देखने को मिल जाएगा, इस वाले रीजन में सबसे ज़्यादा डेथ हुई है। उसके बाद में यहाँ पर और भी जो डेथ हुई है उसके पीछे का कारण है P M two point five. P M two point five मतलब पर्टिकुलेट मैटर, यानी कि छोटे छोटे कंकड़ के टुकड़े हैं जिसको इनहेल कर ले कर लिया जाता है लोगों के थ्रू। अब ये हवा में घूम रहे हैं तो अगर ये बॉडी के अंदर जाएंगे तो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को डैमेज कर देते हैं। तो ये बातें रिपोर्ट ने बताई हैं। फिर उसके बाद इस रिपोर्ट ने मेंशन किया कि भाई हमारे पास इतने सारे प्रोग्राम्स हैं, प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना प्रोग्राम है, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम है, इतना कुछ होने के बाद में एक फेलियर देखने को मिल रहा है, हम लोग एयर पोल्यूशन को टैकल नहीं कर पा रहे हैं। तो एयर पोल्यूशन की वजह से क्या क्या हालात देखने को मिल रहे हैं वो पता चला। दूसरा, जो लोगों की जान जा रही है वो लेड पोल्यूशन की वजह से भी जा रही है। एस्टिमेटेड बताया गया लगभग 9 लाख लोगों की हर साल जान जाती है हमारे दुनिया भर में, किसकी वजह से? इस लेड पोल्यूशन की वजह से। और यहाँ पे आप देख पाओगे जो लेड पोल्यूशन की वजह से जो डेथ है वो लगातार इंक्रीज हो रही है, खासकर बच्चों के अंदर सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। हज़ारों बच्चों के अंदर उनके खून के अंदर ये लेड पाया जाता है। लेड क्या है? तो लेड यहाँ पर आप कह सकते हो एक जहरीला सा यहाँ पर एलिमेंट देखने को मिलेगा। हम लोग पीरियोडिक टेबल की जब हम लोग बात करते हैं तो आपको लेड यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। लेड का सिंबल है पीबी और इसका जो एटॉमिक नंबर है वो है 82। क्लियर हुआ? अब लेड पॉइजनिंग की जब हम लोग बात करते हैं उसको जानने से पहले जान लो जो लेड है वो हमारे पृथ्वी में अर्थ क्रस्ट में पाया जाने वाला एक मेटल है जो कि इतना खतरनाक है कि किडनी यानी कि किडनी के साथ साथ हड्डियों को भी डैमेज कर सकता है। उसके साथ साथ यहाँ पर सबसे बुरी तरह से हमारे ब्रेन यानी दिमाग को बुरी तरह से अफेक्ट करता है।
और ब्लड के अंदर एक लिमिट से ज़्यादा अगर लेड बढ़ जाए तो वो इंसान की जान ले सकता है। लेकिन खास बात यह है कि यहाँ पर इस इंसान को बचाया जा सकता है, लेड ये जो पॉइजन होता है ये रोका जा सकता है। अब लेड पॉइजन की वजह से क्या होगा, एक व्यक्ति का जो ब्रेन के अंदर आईक्यू लेवल वो कम हो जाएगा, चीज़ों को याद करना समझना बहुत मुश्किल हो जाएगा, सुनने में प्रॉब्लम आने लगेगी, उसके बाद उसकी बोन और मस्कुलर ग्रोथ थोड़ी सी कम हो जाएगी, फिर उसके बाद यहाँ पे बताया गया उसका नर्वस सिस्टम डैमेज होने लगेगा, फिर यहाँ पे उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स डैमेज होने लगेंगे, स्पर्म काउंट काफ़ी लोअर हो जाएगा, जो किडनीज हैं बेसिकली वो डैमेज होने लगेंगी, ब्लड के अंदर एनीमिया देखने को मिल जाएगा, ब्लड कम होने लगेगा। तो ये सारी प्रॉब्लम्स लेड पॉइजनिंग की वजह से देखने को मिल जाती हैं। क्लियर हुआ? अब जो लेड पॉइजनिंग है इसकी वजह से अभी भी बहुत सारी मौतें होती हैं। Institute for health metrics and evaluation ने 2019 में यहाँ पे बताया कि लेड की वजह से लगभग 9 लाख के आसपास डेथ गई हुई थी और 21.7 मिलियन के आसपास डिसेबिलिटी क्रिएट हुई थी, लोग यहाँ पर दिव्यांग हो चुके थे इस लेड को लेकर। क्लियर हुआ? डब्ल्यू एच ओ का रिस्पॉन्स यह है कि भैया लेड पोल्यूशन को रोकना है। डब्ल्यू एच ओ ने इसी चक्कर में यहाँ पे यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट के प्रोग्राम के साथ को ज्वाइन किया और इन्होंने इसको ज्वाइन करने के बाद में global alliance to eliminate lead paint को लॉन्च करा। इसका मतलब दुनिया भर की कंट्री साथ में आएंगी और जो पेंट है उसको ख़त्म करेंगी, पेंट को एलिमिनेट कम करेंगी, मतलब पेंट को एलिमिनेट करेंगी, पेंट के अंदर लेड जो है इसको कम करेंगी, क्योंकि आपके घर में ये पेंट यूज़ हुआ होगा, ये जो पेंट है इसके अंदर भी लेड पाया जाता है और ये लेड यहाँ पर काफ़ी खतरनाक होता है बॉडी के लिए। और अगर हम लोग बात करें इंडिया की तो ministry of environment forest and climate change ने ऑलरेडी एक नोटिफिकेशन पास कर रखा है जिसका नाम है regulation on lead content in the household and decorative paints rules 2016। इस रूल्स एंड रेगुलेशन का मेजर फोकस क्या है? मेजर फोकस है कि भैया जो लेड है, ठीक है, लेड के यूज़ को हम लोग कम कर सकें। जो आज के टाइम पर पेंट के अंदर क्या होता है, लेड को यूज़ किया जाता है, उसको कम कर सकें। क्लियर हुआ? तो आप लोग यहाँ पर इसके बारे में ध्यान रखना। आगे आते हैं, फिर उसके बाद में अभी तक वीडियो पर जो लाइक का बटन है उसको नहीं दबाया तो फटाफट दबा दो और वीडियो को लाइक करके आप लोग अपना सपोर्ट दिखाओ। फिर अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया हाइपरटेंशन के बारे में। देखो हाइपरटेंशन यहाँ पर एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। इंडिया हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव क्या है इसके बारे में जानेंगे, इसको लेकर एक डिटेल से आर्टिकल पब्लिश हुआ है। तो एक प्रोजेक्ट है India control hypertension control initiative, इसका मेजर फोकस है कि आने वाले टाइम पर हम लोग काफ़ी सारे लोगों की जान बचा पाएँ। हमारा मेजर फोकस है लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो कि बहुत सारे लोगों के अंदर ब्लड प्रेशर को लेकर, ब्लड प्रेशर को लेकर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। उनके यहाँ पर ब्लड प्रेशर अनकंट्रोल लेवल पर है, ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा उनके बॉडी में, ऐसे यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। अब इसी ब्लड प्रेशर पॉल्यूशन सॉरी इस ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम की वजह से क्या हो रहा है, बहुत सारे लोगों की जान जा रही है। उसी के लिए इनिशिएटिव काम करता है इंडिया हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव, जो कि मेजर फोकस करता है कि हम लोग ब्लड प्रेशर को थोड़ा सा कंट्रोल कर सकें। हाइपरटेंशन कब होता है? जब ब्लड प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है।
अब हाई ब्लड प्रेशर होगा तो इससे प्रॉब्लम भी होती है, हार्ट फेलियर देखने को मिलेगा, दिल का दौरा लग सकता है, दिल फेल हो सकता है, हार्ट अटैक्स देखने को मिल सकता है, स्ट्रोक देखने को मिल सकता है। हाइपरटेंशन के कुछ साइंस और सिम्टम्स आपको नजर आएंगे, कुछ लक्षण देखने को मिलेंगे, जैसे बेहोश हो जाना, चक्कर खाना, उसके बाद यहाँ पर थकान होना, वॉमिट होना, इरेगुलर हीट हार्ट बीट चलना। तो यहाँ पर ये सारे इसके साइंस और सिम्टम्स हैं। अब हाई ब्लड प्रेशर को हम लोग थोड़ा सा रोक सकते हैं, इसको कंट्रोल करके चल सकते हैं। कंट्रोल कैसे किया जा सकता है? आप थोड़ा सा यहाँ पर जो सॉल्ट वगैरह उसको रिड्यूस करो, एक हेल्दी फूड खाओ, जो हमारा ट्रांसफैट है, जंक फूड है उसको अवॉइड करो, टोबैको को अवॉइड करो, अल्कोहल को अवॉइड करो, और यहाँ पर फिजिकली एक्टिव रहो। हर दिन यहाँ पर कुछ ना कुछ एक फिजिकल एक्टिविटी करो, वर्कआउट वगैरह करो, जिससे यहाँ पर चीज़ें मेंटेन हो पाएंगी। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर हाइपरटेंशन आपको समझ में आ चुका है। लेकिन बात करें हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा कहाँ कहाँ पर देखने को मिलेंगी, तो केरला के अंदर 32.8% मैन और 30.9% वेमेन, और इसी डेटा के साथ में केरला एक हाईएस्ट नंबर वाली जगह बन चुका है जहां पर हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है। केरला के बाद में तेलंगाना है, फिर उसके बाद में यहाँ पर और भी जगह पर हाइपरटेंशन देखने को मिल जाता है। और इसी हाइपरटेंशन को कंट्रोल करने के लिए ये India hypertension control initiative programme है, जिसको लॉन्च किया गया था नवंबर 2017 में। अब जब ये 2017 में आया तो पहले साल ही इसने लगभग 26 डिस्ट्रिक्ट के अंदर अपने प्रोग्राम को चलाया। 26 डिस्ट्रिक्ट कौन-कौन से राज्य के थे? वो था स्टेट पंजाब, केरला, मध्य प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र का। फिर दिसंबर 2020 तक क्या हुआ, इस 26 डिस्ट्रिक्ट से ये प्रोग्राम फैलकर बावन डिस्ट्रिक्ट तक पहुंचा और फिर और राज्यों के अंदर आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब, तमिलनाडु, तेलंगाना, इन सभी एरियाज में यहाँ पर ये प्रोग्राम पहुंच गया था। तो इनका मेजर फोकस क्या है कि हम लोग क्या कर सकें, हम लोग बेसिकली इस हाइपरटेंशन को रोक सकें। और यहाँ पे भारत का एक और मेजर फोकस है, इंडिया ने यहाँ पर अपना गोल सेट कर रखा है 25 बाई 25, 25 बाई 25। 25 बाई 25 का मेजर फोकस ये है कि हम लोग साल 2025 तक 25% से जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज है उसको कम कर दें। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ जैसे कि वही हार्ट से यानी कि दिल से रिलेटेड बीमारियां हो गई, डायबिटीज़, कैंसर, ये सारी बीमारियों को हम लोग 2025 तक 25% तक कम कर दें। यही हमारा 25 बाई 25 गोल आपको देखने को मिल जाएगा। आगे आते हैं। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था private players in space sector, यानी कि जो अंतरिक्ष वाला आपको ये पूरा का पूरा सेक्टर देखने को मिलेगा, इसके अंदर प्राइवेट प्लेयर्स को भी एक वैल्यू मिलनी चाहिए, प्राइवेट प्लेयर्स को इंकरेजमेंट मिलना चाहिए, जैसा आज के टाइम पर यूएसए में हो रहा है। आप देख पाओगे यूएसए में प्राइवेट कंपनीज हैं, नासा तो अलग, नासा क्या एक सरकारी कंपनी है, जैसे भारत के अंदर इसरो है, वहाँ पे गवर्नमेंट काम कर रही है अंतरिक्ष को लेकर, वैसे नासा है। लेकिन यूएसए के अंदर नासा के अलावा कुछ बहुत सारी प्राइवेट स्पेस कंपनीज देखने को मिल जाएंगी, जैसे स्पेस एक्स हो गया, वर्जिन हो गया और ब्लू ओरिजिन हो गया। ठीक है, ये बड़े बड़े लोगों की कंपनीज हैं जो कि बहुत बेहतरीन तरीके से काम कर रही हैं। तो बेसिकली इसकी चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि यहाँ पर जो minister of state for the department of space है, इन्होंने यहाँ पर लोकसभा को इन्फॉर्म किया और बोला कि हमारी सरकार अभी देख रही है कि हम अपने स्पेस सेक्टर को फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए ओपन कर दें, यानी कि वहाँ पे क्या करें, एफडीआई को ओपन कर दें, जो बाहर के लोग होंगे वो हमारे कंट्री में इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे। ठीक है, तो ये बात यहाँ पर मेंशन की गई है। इनफैक्ट यहाँ पे खुद जो इसरो के चीफ हैं एस सोमनाथ, इनका कहना यह है कि जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं अगर स्पेस सेक्टर के अंदर आ जाएं तो इससे हमारी मैन्युफैक्चरिंग और जो हमारी एक्टिविटीज़ है, परफॉर्मेंस है, वो थोड़ा सब इंप्रूव हो जाएगा। अब इसरो को क्या बेनिफिट मिलेंगे? सबसे पहली बात यहाँ पर डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ के ऊपर बेनिफिट मिलेगा। अभी इसरो अपने प्रोग्राम के ऊपर फोकस कर पाता है, खुलकर काम नहीं कर पाता। कुछ प्राइवेट सेक्टर आएंगे तो कुछ काम उनको भी दिया जाएगा, इसरो के पास थोड़ा सा टाइम और बचेगा, हम लोग और कुछ अलग से अच्छा कर पाएंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पे बोला गया प्राइवेट सेक्टर अगर हम लोग थोड़ा सा बढ़ावा देंगे तो इससे कॉस्ट इफेक्टिव मामला बढ़ेगा, यानी कि एफडीआई जब आएगा तो बहुत सारा पैसा भी आएगा और यहाँ पर आप कह सकते हो इससे हम लोग नए नए एडवांस लेवल के लॉन्च व्हीकल्स लेकर आ पाएंगे और लॉन्च व्हीकल्स अगर एडवांस लेवल के बना लेंगे तो इससे सस्ते में हम लोग सैटेलाइट्स को लॉन्च कर पाएंगे। और इसी प्रकार से बोला गया इन्वेस्टर को बेनिफिट मिलेगा जब सैटेलाइट को लॉन्च करेंगे तो उससे यहाँ पर सैटेलाइट को लॉन्च करने के बाद में जो भी अर्निंग वगैरह होगी उसका जो रिटर्न वगैरह है वो सब इन्वेस्टर को ही मिलेगा। तो बेसिकली यहाँ पर क्या होगा, इन्वेस्टर्स को भी काफ़ी सारे फायदे देखने को मिल जाएंगे। तो यही हम लोग को एक चेंज करने की आवश्यकता है। अब ये चेंज करने की आवश्यकता क्यों है? तो यहाँ पे बोला गया इसरो आज के टाइम पर हमारी सरकार के थ्रू फंड करी जाती है, हमारी सरकार वहाँ पर इसरो के लिए एक अलग से बजट लेकर आती है। ठीक है, चौदह से पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर इसरो को दिए जाते हैं ताकि वो अपने सैटेलाइट्स वगैरह को लेकर काम कर सके। और ये जो पैसा है उसी से इसरो को रॉकेट सैटेलाइट को बनाना है, उसी से मिशन कंडक्ट करना है। तो इसरो यहाँ पर फोकस कर रहा है कि क्यों ना प्राइवेट प्लेयर्स को लेकर आया जाए इसके अंदर, क्यों ना बाहर से इन्वेस्टमेंट ऐड किया जाए। बाहर से इन्वेस्टमेंट ऐड करेंगे तो बड़ी बड़ी कंपनीज की तरह हम लोग भी अपने प्राइवेट प्लेयर्स को लेकर आ पाएंगे, जैसे Boeing, SpaceX, Airbus, Virgin Galactic, ये जो बड़े बड़े नाम देख रहे हो ना, यहाँ पर जेफ बेजोस, इलॉन मस्क, यहाँ पर रिचर्ड ब्रैंसन देखने को मिल जाएंगे। इन सब की खुद की स्पेस एजेंसीज, खुद की स्पेस कंपनीज आपको देखने को मिलेंगी, जिन्होंने रिसेंट डेज में स्पेस के अंदर, अंतरिक्ष के अंदर टूरिज्म को स्टार्ट कर दिया है। लोगों को अंतरिक्ष घुमा के लेकर आ रहे हैं, लाखों लाखों करोड़ों करोड़ों रुपए लेकर लोग अंतरिक्ष घूम के आ रहे हैं। तो प्राइवेट प्लेयर्स का ये एक सबसे बड़ा यहाँ पे बेनिफिट देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम के बारे में, जिसको एस I D S के नाम से जानते हैं। अब ये सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम है क्या, इसके बारे में थोड़ी सी हम लोग चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के अंदर कुछ रिसर्चर्स की टीम है, इन्होंने आइडेंटिफाई किया यहाँ पर एक बायोकेमिकल मार्कर को, यानी खून के अंदर एक ऐसी चीज़ है जो कि बता सकती है कि हाँ भाई इस बच्चे को यहाँ पर ये सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम का रिस्क है, तो उस बच्चे को बेसिकली बचाया जा सकता है। अब ये सिड्स है क्या? तो सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम नाम से पता चल रहा है यहाँ पर बच्चे की अचानक से मृत्यु हो जाना। बच्चा अगर सो रहा है तो यहाँ पर सोता रह जाएगा, वो उठेगा नहीं। इसी कंडीशन को हम लोग कोट डेथ के नाम से भी जानते हैं।
और ख़ासकर जो यहाँ पे बच्चे जन्म लेते हैं तुरंत जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं उनको सबसे बड़ी प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है। इसके लिए करना क्या होता है, बच्चे को एक प्रॉपर स्लीप मिलनी चाहिए, एक नींद मिलनी चाहिए प्रॉपर, और उस नींद के लिए बच्चे को यहाँ पर उसकी पीठ के बल पर लेटा देना चाहिए, ठीक है। कोई एक्स्ट्रा ब्लैंकेट वगैरह वहाँ पर नहीं रखो, कोई टॉय वगैरह खिलौना वगैरह वहाँ पर नहीं रखो, ठीक है। और जो टेम्परेचर है, रूम टेम्परेचर, वो अट्ठारह से बीस डिग्री के आसपास यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद कोई स्मोकिंग वगैरह नहीं होनी चाहिए, ठीक है, यानी कि कोई यहाँ पर स्मोकिंग वगैरह वहाँ पर होगी तो उससे भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है बच्चे को। क्लियर हुआ? तो रिपोर्ट ने बताया कि भाई यहाँ पे एक एंजाइम है जिसका नाम है B C H E enzyme. B C H E की यहाँ पर मतलब क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर आप कह सकते हो इसका नाम है, आ, ये आप देख पाओगे बोटायराइल कोलिनेस्टेरेस करके ये नाम आपको देखने को मिल जाएगा। इसको हम लोग बी सी एच ई के नाम से जानते हैं। अब यहाँ पे बोला गया कि अगर बच्चे के अंदर इस एंजाइम की काफ़ी कमी है, ये एंजाइम कम है, तो उससे यहाँ पर क्या होगा, उसकी नींद के ऊपर एक इम्पैक्ट पड़ेगा। और नींद यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब नींद के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा तो इससे क्या होगा, डायरेक्टली उसके नर्वस सिस्टम यानी दिमाग के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा। तो बेसिकली यहाँ पर इसी एंजाइम को हम लोग ट्रैक कर कर, इसी एंजाइम को यहाँ पर हम लोग स्टडी करके यहाँ पर ये काम कर सकते हैं। प्रीवियसली काफ़ी सारी स्टडीज़ यहाँ पे कंडक्ट करी गई हैं कि अगर ये एंजाइम की तो लेवल जो है थोड़ा सा कम होगा तो इससे यहाँ पर बॉडी के अंदर सूजन वगैरह भी क्रिएट हो जाती है, ये भी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। क्लियर हुआ? इतना ध्यान रखना। उसके बाद बताया गया कि देखो यहाँ पे हमने देखा है कि ज़्यादातर बच्चों की यहाँ पर इस प्रकार से डेथ देखने को मिली है। थोड़ा बहुत यहाँ पर सूजन वगैरह देखने को मिल जाती है और पहले भी यहाँ पर देखने को मिला है लंग्स के अंदर सूजन वगैरह हो जाती है। ये सारी बातें हमने पहले की स्टडीज़ के अंदर देखी हैं। और ख़ासकर एक कंडीशन ये भी होती है कि बच्चे की प्रीमेच्योर अगर डिलीवरी हो जाए, यानी उसका टाइम पीरियड थोड़ा सा ज़्यादा था, लेकिन उससे पहले भी काफ़ी सारी कंडीशंस होती हैं कि टाइम पीरियड से पहले डिलीवरी हो जाती है। जब प्रीमेच्योर डिलीवरी हो जाती है तो वहाँ पर भी चांसेस बढ़ जाते हैं कि बच्चा इस सिड से अफेक्ट करे। उसके बाद हमने नेक्स्ट आर्टिकल में डिस्कस किया था ड्राफ्ट इन नंबर्स 2022 की रिपोर्ट को, यानी कि यहाँ पर आप कह सकते हो इंडियाज वल्नरेबिलिटी टू ड्राफ्ट करके एक रिपोर्ट आई है जिसके अंदर बोला गया कि भारत के अंदर काफ़ी तेज़ी से सूखा पड़ रहा है। सूखा मतलब यहाँ पे ज़मीन सूखती जा रही है और वो चीज़ें बढ़ जाएंगी, और इसी को लेकर एक रिपोर्ट आई है ड्राफ्ट इन नंबर्स रिपोर्ट 2022। अब ये रिपोर्ट ये बोलती है, पहले तो भारत के अंदर क्या कंडीशन है उसको डिस्कस करते हैं। भारत के अंदर बहुत सारे हिस्से हैं जहाँ पर सूखा पड़ रहा है और सिचुएशन काफ़ी ख़राब है। लगभग बताया गया हमारी कंट्री का जो दो तिहाई हिस्सा है उसने यहाँ पर सूखे को फेस किया है साल 2020 से लेकर साल 2022 के बीच में। इंडिया की ड्राफ्ट सिचुएशन बढ़ चुकी है इतनी ज़्यादा कि यहाँ पर आप कह सकते हो आने वाले टाइम पर बहुत सारी प्रॉब्लम्स होगी फार्मर्स को। और अभी स्टडी पब्लिश हो चुकी है 2006 में जिसने बताया कि इस सूखे पड़ने की वजह से जो छत्तीसगढ़, झारखंड और उड़ीसा के अंदर जो किसान हैं उनको 400 मिलियन डॉलर्स तक का नुकसान हुआ है, क्योंकि ये सूखा पड़ जाएगा तो इससे फसल वगैरह जो प्रोडक्शन वगैरह है फूड का वो बहुत कम हो जाएगा।
ये तो हुई इंडिया की बात। अब बात करें दुनिया भर की, तो यहाँ पर एक रिपोर्ट के अंदर कहना यह है कि देखो लगातार गर्मी बढ़ रही है, उसका भी एक सबसे बड़ा असर नजर आ रहा है। और अगर इस प्रकार से गर्मी बढ़ती रही और 2021 मतलब आप कह सकते हो 2100 तक ये 3 डिग्री सेल्सियस तक ये अगर इस प्रकार से गर्मी बढ़ती रहेगी तो आप कह सकते हो जैसा आज के टाइम पर सिचुएशन है, आज के टाइम पर जो गर्मी पड़ रही है इससे 5 गुना ज़्यादा बढ़ जाएगी। और इससे दिक्कत क्या होगी? दिक्कत ये होगी जैसे अभी देखने को मिले बड़े बड़े मेगा फायर्स, बड़ी बड़ी जगह पर आग लग जाती है। ऑस्ट्रेलिया के अंदर फॉरेस्ट में आग लग गई थी, आपको पता होगा, बहुत सारे मतलब यहाँ पे लाखों जानवर यहाँ पे मारे गए थे, डिस्प्लेस हो गए थे। तो ये प्रॉब्लम्स आने वाले टाइम पर भी देखने को मिल सकती है, ऐसा भी बताया गया। उसके बाद यहाँ पर ये मेंशन करते हैं कि लगभग बहुत सारे लोग आज के टाइम पर साल 2000 से लेकर 2019 के बीच में बिलियंस ऑफ लोग सफ़र कर चुके हैं। अफ्रीका के अंदर सबसे बुरे हालात हैं, अफ्रीका के अंदर इस सूखे पने से सबसे ज़्यादा सिचुएशन बेकार हुई है बताया गया। जो क्लाइमेट चेंज है वो अकेला यहाँ पर आप कह सकते हो 129 कंट्रीज़ को यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है और आने वाले 10 सालों के अंदर सिचुएशन और ज़्यादा बदतर होने वाली है, ये मेंशन किया गया। अब इस सूखे पड़ने का जो इम्पैक्ट है वो जेंडर बेसिस पर भी पड़ रहा है, यानी कि देखो वेमेन के ऊपर ज़्यादा लोड पड़ रहा है, वेमेन को यहाँ पर पानी ढोके लगा आना पड़ रहा है, सूखा पड़ रहा है तो यहाँ पे जो पानी की रिक्वायरमेंट होती है वो वेमेन के थ्रू पूरी की जा रही है। वेमेन दूर दूर जा रही हैं, कुएं से पानी भर कर लेकर आ रही हैं, उनका nutrition level, health, education level सब कुछ कम होता हुआ नजर आ रहा है। तो वेमेन के ऊपर एक बहुत बुरा सा इम्पैक्ट देखने को मिल जाएगा। फिर उसके बाद में यहाँ पे बताया चिंता वाली बात है भाई, चिंता वाली बात इसलिए है क्योंकि लगातार रिपोर्ट्स पब्लिश हो रही है कि हमें सुधरना होगा, एनवायरनमेंट को इंप्रूव करना होगा, ठीक है, इस पॉल्यूशन को टैकल करने के लिए कुछ स्टेप्स उठाने होंगे जो कि हम लोग नहीं कर रहे हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ऑलरेडी बता दिया है कि लगभग 55 जो मिलियन पीपल हैं वो दुनिया भर में यहाँ पर डायरेक्टली सूखे से बुरी तरह से इम्पैक्ट हो रहे हैं हर साल, तो ये चीज़ें बढ़ सकती हैं। और वर्ल्ड बैंक ने खुद बताया कि 2050 तक अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे लगभग 216 लोग, 216 मिलियन लोगों को माइग्रेट करना पड़ सकता है, एक जगह से हटकर दूसरी जगह पर जाना पड़ सकता है। उसके का, उसके पीछे का कारण है उनके एरिया में सूखा पड़ जाना। तो ये सारी बातें यहाँ पर एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से बताई गई हैं। आई होप आप लोगों ने यहाँ पर इन सब चीज़ों के बारे में अच्छे से जानकारी ले ली है। देन उसके बाद यहाँ पर करेंगे वीडियो को समाप्त। ऑब्वियसली वीडियो काफ़ी लेंदी हो चुका है, लेकिन बहुत सारी बातें हम लोगों ने यहाँ पर जान ली हैं। इस कंपाइलेशन के अंदर आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। सारी बातें डिटेल में एक्सप्लेन करी गई हैं। पूरे महीने भर का डेटा आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है जो कि आपको डेफिनेटली बहुत हेल्प करेगा आपके एग्जामिनेशन के अंदर में, ठीक है। अब ये जो रिवीजन के बेसिस पर देखो, अगर आपको डिटेल से जानना है तो मैं डेली बेसिस पर Top News Analysis को अपलोड करता हूँ, वो तो अपलोड होता रहता है, लेकिन उसके अलावा यहाँ पर ये जो वीडियो है ये आपको बहुत हेल्प करता है। जो कंपाइलेशन आपको डेफिनेटली बहुत हेल्प करता है। यहाँ पे हम लोग रिवीजन करते हैं, लेकिन रिवीजन के तौर पर मैं एक डिटेल से सारा डेटा आपको प्रोवाइड करवाता हूँ। ओके, तो मेक श्योर करना आपको अच्छे से ये सारी चीज़ें क्लियर हों। कोई भी प्रॉब्लम होती है नीचे comment सेक्शन में टाइप करो और डेफिनेटली ये वीडियो हेल्प करेगा। अच्छे से टाइम निकाल कर पूरे वीडियो को देख लेना। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।